Hello students, welcome to Eduauraa. First of all I would like to introduce myself, Shashank Pathak, faculty of history. सन 1530 ईस्वी में बाबर की मृत्यु के बाद हुमायूं को बादशाह बनते ही अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। हुमायूं को विरासत में आर्थिक रूप से दुर्बल और प्रशासनिक स्तर पर अव्यवस्थित एवं राजनीतिक दृष्टि से अस्थिर एक ऐसा साम्राज्य मिला था जो कि केवल सैन्य बल पर टिका हुआ था। उसकी सेना मुगलों, तुर्कों, उज्बेकों, ईरानियों, अफगानों और हिंदुस्तानियों का जमावड़ा थी और इसमें जातीय, भाषागत एवं सांस्कृतिक भिन्नता के कारण एकता और संगठन का अभाव था। बाबर ने हुमायूं को अपना उत्तराधिकारी घोषित करने के साथ ही अपने शेष तीन बेटों कामरान, अस्करी और हिंदाल में भी अपना साम्राज्य विभाजित कर दिया था। कामरान को काबुल और कांधार का शासक बनाया गया। कामरान ने प्रारंभ से ही हुमायूं के लिए कठिनाइयां खड़ी कर दी, जबकि अस्करी और हिंदाल भी कामरान के मोहरे बनकर हुमायूं को परेशान कर रहे थे। हुमायूं के अन्य संबंधी मोहम्मद जमा, मोहम्मद सुल्तान मिर्जा तथा मीर मोहम्मद मेहदी ख्वाजा ने न केवल शक्तिशाली साधन संपन्न थे, अपितु स्वयं बादशाह बनने की महत्वाकांक्षा भी रखते थे। ये सभी नए बादशाह के प्रति निष्ठावान नहीं थे। बंगाल के शासक नुसरत शाह ने मुगलों से पराजित अफगानों को शरण दी थी और इब्राहिम लोदी की पुत्री से विवाह कर दिल्ली के तख्त पर स्वयं अधिकार करने की योजना भी बनाई थी। सिंध और मुल्तान के अरघुन शासकों से बाबर ने काबुल छीन लिया था और खानवा के युद्ध में विजय के बाद उन्हें अपनी अधीनता स्वीकार करने के लिए विवश किया था। बंगाल और गुजरात में badshah humayun की व्यस्तता देखकर अरघुन शासकों ने स्वयं को न केवल स्वतंत्र घोषित किया, अपितु हुमायूं के विद्रोही भाई कामरान मिर्जा से मैत्रीपूर्ण संबंध भी स्थापित कर लिए थे। भारत में नवजात मुगल साम्राज्य को पूर्व में शेर खां के नेतृत्व में अफगान शक्ति के पुनर्गठन से सबसे बड़ा खतरा था। दक्षिण में गुजरात का शासक बहादुर शाह मालवा और चित्तौड़ पर अधिकार करना चाहता था और फिर उत्तर भारत की ओर बढ़ना चाहता था। आइए बहादुर शाह से संघर्ष की कहानी को सुनते हैं। गुजरात का शासक बहादुर शाह मालवा तथा राजपूताने पर अधिकार करना चाहता था। उसने शेर खां से मित्रता कर ली और बागी मुगल जमा मिर्जा को अपने यहां शरण दी और हुमायूं द्वारा उसको मुगलों को सौंपने की मांग ठुकरा दी। सन 1535 ईस्वी की कहानी है। सन 1535 में जब बहादुर शाह ने चित्तौड़ का घेरा डाला तो वहां की रानी कर्णवती ने हुमायूं से सहायता मांगी। इस बात को आप समझिएगा, कई बार यह प्रश्न परीक्षा में आया हुआ है। सन 1535 में जब बहादुर शाह ने चित्तौड़ का घेरा डाला तो वहां की रानी कर्णवती ने हुमायूं से सहायता मांगी। हुमायूं बादशाह शाह के विरुद्ध अभियान के लिए निकला, किंतु एक विधर्मी से जिहाद करते हुए एक मुसलमान के विरुद्ध उसने युद्ध न करने का मूर्खतापूर्ण निर्णय लेकर एक और जहाँ राजपूतों से मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित करने का मौका खो दिया, वहीं उसने मुश्किल में पड़े हुए बहादुर शाह को चित्तौड़ जीतने का अवसर भी प्रदान कर दिया। हुमायूं और बहादुर शाह की सेनाओं का मंदसौर में आमना सामना हुआ, जिसमें मुगल सेना की विजय हुई। भागते हुए बहादुर शाह का हुमायूं ने मंदसौर, चंपानेर और खंभात तक पीछा किया और फिर अहमदाबाद पर अधिकार कर लिया। अस्करी को गुजरात का सूबेदार नियुक्त किया गया, किंतु एक वर्ष के अंदर ही मालवा तथा गुजरात की मुगल विजय निरर्थक सिद्ध हुई और बहादुर शाह को एक बार फिर गुजरात पर अधिकार करने का अवसर मिला। आइए शेर खां से संघर्ष की बात करते हैं, जो हिंदुस्तान की दशा और दिशा को बदल दिया और मुगलों को कई सालों तक दर बदर भटकने पर मजबूर कर दिया। अगस्त 1532 में दोहरिया के युद्ध में मुगलों ने अफगानों को पराजित कर बिहार बंगाल के प्रवेश द्वार चुनार के किले पर अपना दावा किया था, जिस पर कि शेर खां ने अधिकार कर लिया था। शेर खां बाबर का सैनिक पदाधिकारी भी रह चुका था। उसने हुमायूं को अपना स्वामी स्वीकार करते हुए चुनार का किला उसी के पास रहने देने की प्रार्थना की। हुमायूं ने किले को घेर लिया, परंतु छह महीने के घेरा डालने के बाद भी वह उस पर अधिकार नहीं कर सका। इधर ग्वालियर पर बहादुर शाह द्वारा कब्जा किए जाने से परेशान हुमायूं उसे रोकने के लिए वापस जाना चाहता था। शेर खां द्वारा मुगलों की दिखावे मात्र की अधीनता और जमानत के तौर पर अपने बेटे कुतुब खां को हुमायूं को सौंपने के प्रस्ताव के बदले में हुमायूं ने चुनार का किला उसी के पास रहने दिया और स्वयं आगरा लौट गया। गुजरात में हुमायूं की व्यस्तता का लाभ उठाकर शेर खां ने दक्षिणी बिहार पर अधिकार कर लिया। उसने हुमायूं को कोई भेंट नहीं भेजा और हुमायूं के कब्जे से कुतुब खां के वापस निकल आने के बाद सन 1534 में बंगाल के शासक महमूद शाह को सूरजगढ़ के युद्ध में पराजित कर उससे भारी रकम उसने वसूल किया। सन पंद्रह में शेर खां द्वारा बंगाल पर दोबारा आक्रमण के समय वहाँ के शासक महमूद शाह के अनुरोध पर हुमायूं सन पंद्रह में शेर खां के दमन हेतु पूरब की ओर बढ़ा। लेकिन बंगाल में उससे निपटने के पहले हुमायूं ने नवंबर पंद्रह ईस्वी में चुनार के किले का घेरा डाला और जून 1538 में उसे जीत लिया। इस बीच शेर खां ने बंगाल पर अधिकार कर लिया था। शेर खां के दमन के उद्देश्य से 1538 में हुमायूं बंगाल के लिए निकला। शेर खां के पुत्र जलाल खां द्वारा उसका मार्ग अवरुद्ध किए जाने के कारण वह चार महीने बाद बंगाल की राजधानी गौड़ पहुँच सका। शेर खां तब तक रोहतासगढ़ पहुँच गया था। हुमायूं ने चार महीने का समय गौड़ में व्यतीत किया। उसके द्वारा बिहार की रक्षा के लिए नियुक्त उसका भाई हिंदाल बिहार को असुरक्षित छोड़कर आगरा चला गया और वहाँ उसने तख्त पर अधिकार कर लिया। आगरा वापस लौटने के लिए उत्सुक हुमायूं ने चौसा में शेर खां के समक्ष अप्रैल पंद्रह को संधि का प्रस्ताव भेजा। इसे स्वीकार करने में टालमटोल करते हुए उसने तीन महीने बिता दिए।
बरसात के मौसम में पश्चिम से पूरी तरह कटे हुए रसद की कमी से जूझ रहे शेर खां संधि की प्रत्याशा के कारण पूर्णतया असावधान हुमायूं पर 25 जून की रात में हमला कर दिया और मुगल सेना को पराजित किया। भारी नुकसान उठाकर हुमायूं जान बचाकर आगरा पहुँच सका। चौसा के युद्ध के बाद शेर खां ने शेर शाह की उपाधि धारण की। शेर शाह से युद्ध करने हेतु हुमायूं ने अपनी सेना का पुनर्गठन भी किया। कहा जाता है कि चौसा युद्ध के दौरान एक कहानी कुछ इस प्रकार की बनती है कि जब हुमायूं अकेले पड़ जाता है, सामने नदी का प्रवाह होता है, तब उसे वहाँ पर एक भिस्ती, एक नाविक ने उसकी जान बचाई थी और कहा जाता है उस नाविक के इच्छा को पूरा किया हुमायूं ने, क्योंकि उसकी इच्छा थी बादशाह बनने की। और कहानी इस प्रकार की होती है कि उस भिस्ती को उसने एक दिन के लिए बादशाह बनाया था। इस एक दिन के दौरान उसने चमड़े की मुद्रा जारी की थी। कई बार यह प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है। खैर आइए हम लोग विस्तार से बात करते हैं। अप्रैल 1540 तक शेरशाह बंगाल से बढ़ते हुए कन्नौज पहुँच सका और अपनी सेना के साथ हुमायूं भी आगरा से वहाँ पहुँच गया था। कन्नौज जगह बिलग्राम, दोनों सेनाएँ आमने सामने होंगी। एक ऐसा रण होगा जहाँ पर इतिहास यह दिखाएगा कि कौन शासन सत्ता में महत्वपूर्ण भागीदारी निभाएगा। कन्नौज में दोनों सेनाएँ एक महीने तक एक दूसरे के सामने थी, किंतु हुमायूं की सेना का पड़ाव निचली सतह पर था। मई माह में अप्रत्याशित हुई बारिश से हुमायूं के शिविर में पानी भर गया और उसकी तोपें बेकार हो गई। इसका लाभ उठाकर शेरशाह ने मुगलों पर हमला बोल दिया। 17 मई 1540 को कन्नौज के बिलग्राम के युद्ध में शेरशाह ने मुगलों सेना को पराजित कर दिया। शेरशाह ने सुगमता से आगरा तथा दिल्ली पर अधिकार कर लिया और फिर उसने हुमायूं को हिंदुस्तान से पूरी तरह निष्कासित कर दिया। इसलिए कहा जाता है कि चौसा और बिलग्राम के युद्ध में हुमायूं पराजित होकर के तकरीबन पंद्रह सालों तक इधर उधर भटकता रहा। पंद्रह सालों तक हुमायूं भटकता रहा और पंद्रह सालों तक दिल्ली की बादशाहत शेरशाह सूरी और उसके राजवंश के लोगों के हाथ में थी।